जहीं दोस्तों मेरे नमे असीज, तो दोस्तों यहां पर मैं आपको बताऊंगा कि कभी-कभी मुझे ऐसा लग रहा है कि MI-A3 का एक बड़ा भाई आचुका है जो कि Motorola One Fusion Plus तो दोस्तों यहां पर वीडियो बनाते टाइम में कई बार बोल दिया ऐसे कि इस टॉक अंडर तो कुछ यूजर को बुरा लगा तो उन्होंने बताया कि बाई गूबल कर लो यह श्टॉक अंडर नहीं है तो आज मैं इस वीडियो के अंदर बताऊंगा कि मुझे ऐसे क्यों लगा मुझे ऐसे क्यों लगा क्योंकि जब भी मैं देखता हूं दोनों के अंदर कोई भी मुझे इतना मेजर फीचर्स चेंजिस नहीं लगता तो मुझे ऐसा लगा यार थोड़ा से चलो आप लोग को भी बता देते हैं इसके अंदर जो जो आप्शन है जो जो सॉप्डेर इसक गारे इसे को मीरी देखने को मिलता है जो कि हम इसको स्टो अंडौ बोलते हैं तो आपको बुरा लगता है दो यह जांते विडियो स्टार्ट करते हैं विडियो कर पसंद Hawth id जब से मैं यूज कर रहा हूं, मुझे इसा लग रहा है कि यह MIE3 के बड़ा भाई आ चुका है इसके अंदर श्टॉक अंडुड जैसा फिल दे रहा है और यह अंडुड टेन पर रंद करता है मोटरोला का कुछ छोटा मठा चेंजी से इसके अंदर देखने को मिल जाता है जो कि मोटरोला अपने हिसाब से मोडिफे कर रहा है बट अधर वाई ज्यादा दर मुझे कुछ इतना एक्स्टेस नहीं लगा जो कि मैं ना बोल सकूँ कि इसके अंदर Android जो कि MIE3 के MIE3 जैसा में इसके अंदर जो फील हो रहा है तो सारे आपको डाउट क्लियर हो जाएंगे चलिए वीडियो स्टाट करते हैं वीडियो पटापट लाइक कर दीजिए यहार इस वीडियो का एम रखते हैं 500 लाइक मुझे उम्मीदे कि आप लोग 500 लाइक करीद हो तो चलिए वीडियो स्टाट करते हैं दोस्तों यहां पर सबसे पहले में फोन को नीचे रख लेता हूं कि कई सारे भायों का यह कहना है कि आप लोग जब आप जब हाथ से पकड़ के फोन को बताते हो तो आपका हाथ स्टेवल नहीं है तो इसलिए कई सारे सेटिंग्स भूल जाता है तो चलो आप देखते हैं मैं सबसे पहले होम स्क्रिन के बारे बता दो यह वाल पेपर मैंने अब यहां पर मुझे थोड़ा सा अफसोस लग रहा है यहां दोनों के अंदर सेम फीचर्स में देखने को मिल जाता है यहां पर आप देख वारे हों जो सामने जो दिख रहा है कि वेदर और साथ में डिट और यह बगरा डिटल सुद दे रहा है यह सिर्फ आपने लॉंग प्रेस करना है और उजट्स में जाना है और यहां पर गूगल के अंदर एक आप्शन दे रहा है फिलाल यह जो तो आप सेम तो सेम आपको देखने को मिल जाएगा पहले में इसको यूज करता था अगर कोई थाटबटी लंचर यूज करता था वहां पर एक अनधर उजट्स नाम से यूज करता था वहां पर मैं देख पाता था यह वाला वाला फीचर यहां पर सिंपल आप यहां पर ल जाता है मैं अगर नीचे स्क्रॉल डाउन करता हूं नोटिविस्ट पैंदल को देखता हूं तो यहां पर मैं आपको हाथ से उठा के दिखा सकता हूं ब्लांस के अंदर मैं आपको देखने को मिलंगा एकस है मैंने इसके अदर इंसर्ट का रखा हूं तो ठीक लग रहा है लोगने आपको एपडम एकडम लग पराइब लाज लग रहा है इस कम्पनी वाइज कुछ ना कुछ शॉप्टियर एक्ष्टा आता है तो यह मतलब नहीं कि हम इसको नहीं पोलेंगे यह करीब करीब श्ट्रोक अंड़री ही है मोडरोला वन्फिजन प्लस तो चलिए आगे और दिखाता हूं मैं आपको तब तसल्य हो जागा यहां पर देखिए यह तो Google का डाइलर है यहां को तो पता है यहां Messenger भी Google का है तो यहां पर दुनों दुनों सारे सेम ही देखने को मिलता है इसका आप उपनिंग का सेट अप है सब सेम है आपको ऐसा लगा है इसका पार्ट बायानिक मुझे लग सेका है MIA4 MIA3 MIA3 MIA4 ऐसा मुझे फिल लग रहा है तो सेटिंग्स के अंदर चलता हूं और यहां पर सेटिंग्स के अंदर चला जाओंगा आपको थोड़ा से रियल जिसे कहते हैं कंपरेजन हो जाएगा कि हां सच में इस पर सेम ही लागे नेटर्क हो गया कनेक्टर डिवाइस होगा जैसे कनेक्टर डिवाइस के अपकिया यहां पर देखे सेम टू सेम काई कुछ मेजर चेंज़ेस नहीं है जैसे अप डिटेल्स के अंदर देखते हो यह भी फीचर्स होई है और अंडुड 10 में सारे फीचर्स आता है बट कंपनी वाइस अगर आप देखोगे तो कहीना कहीं चेंज होता है जैसे मेरा रियल्मी एक्स टू है वह भी अंडुड 10 यूज होता है लेकिन उसके अंदर रियल्मी यूज होता है आपको बैटरी सेक्शन में जाओगे बैटरी सेक्शन में भी आप देखे सेम टू सेम यह है इसके अंदर आपको आप्स आर रन्निंग नॉर्मली बैटरी सेवर अड़ेटी ब्राइटनेस बैटरी परसेंटेज यह सब इसके अंदर सारे फीचर्स लाज्ट फूल चार्जेश यहां पर कंपनी वाइज थोड़ा सा लोगो चेंज हो जाता है लगोग इतना खास नहीं है बस यह मतलब जो भी ठीक है डिस्प्ले के अंदर चले जाओ आपको सेम टू सेम देखने को मिलेगा है न कोई चेंज से दिख रहा है मुझे इसके अंदर थोड़ा वो चेंज इस लग रहा है क्योंकि यह है स्टाइलिस बड़ इसके अंदर स्टाइलिस नहीं है आंडूर्ड 11 के बाद इसके अंदर आएगा स्टाइलिस के अंदर यह फीचर से एक दे रहा है तो यहां पर fingerprint की screenshot हो जाता है अगला फीचर जैसे storage के अंदर गए storage में भी आपको same to same देखने को मिलेगा इसके अंदर same same है और सब कुछ same privacy प्राइवेसी तो चलो यह ठीक है मानते कि Android 10 का privacy है आप यहां पर सारी चीज़ डिटल्स same to बराबर देखने को मिलेगा accounts यह भी वही वाजीवा मैं तो ऐसे सोच रहा था कि इसके अंदर काईने की changes मिलेगा क्यों कुछ एक यूजर ने आकर मुझे बला कि google कर ले भाई यह stock Android नहीं है तो ठीक है यह stock Android नहीं है करीब करीब आप लोग इस वीडियो के अब तक देख रहे हो तो समझ गये होंगे यहां पर असे सोल बेंडू के अंदर भी आप same to same देखने को मिलेगा सब कुछ डिटेल्स इसके अंदर कोई भी ऐसी changes नहीं है तो आगे बढ़ता हूँ यहां पर आपको security के अंदर दिखा देता हूँ security में भी आप लोग को पता चली जाएगा इसके अंदर तो कुछ न कुछ पता चलेगा security update, security update, security update fingerprint हाँ यहां पर face lock है इसके अदर face lock नहीं है इसलिए नहीं है क्योंकि यह यहां पर एक pop-up selfie दे रखा है इसलिए face lock नहीं दे रखा है MI service है और यहां पर आगे चले के इसके तरह डिटल से डिटिंग और फिडवाग यहां मोटोला का service है Google है, digital overview टेक टैप करता है digital overview में भी आपको same to same देखने को मिलेगा changes कुछ नहीं देखने को मिलेगा तो कुछी कुछी चीज यहां पर something different बस थोड़ा-थोड़ा कुछ changes आपको देखने को मिल सकता है अब आगे चलते हैं system ठीक है system सही बता चल जाएगा यहां पर लखिए language language इस adaptive performance कुछ दे रखा है यही जो है details जो है एक option आपको देखने को मिल जाता है इसके लाबा आपको यहां पर gesture, tap, tap gesture में आपको changes देखने को मिलेगा यहां पर swiper finger इसका जो पीछे का finger नहीं इसका front finger पर देखने को यह option नहीं है तो triple press over की यह feature था जाता है system navigation gesture हमें जो simple आपको देखने को मिल जाता है है ना लग बग ऐसे हैं कि मैंने Nokia का phone यूज किया हूँ लेकिए वो इस टाइप का centricum नहीं था MLT के साथ यहां पर 110 है वो इसके साथ ही पता चल जाता है कुछ यहां पर flash light features के लिए shortcut आपने company होई आपको जैसे नॉर्मले आप यूज किया होगा stock Android भी Android phone device आप ASOS का M1, M1 Pro, M1 Pro 2 भी features आप देख रहे होँगे उसके अंदर भी features कुछ ना कुछ extra दे दिया होगा आपको तो यह शीचर यहां पर system update पर टैप करता ही यहां पर इस type का आप लोग यहां तक देख लेओंगे आपको लग रहा होगे आपको लग रहा होगे कि आपको फोन के अंदर कुछ चेंजिस है यहनी कि मैं अगर गलती से मेरे मुझ से कभी निकल गया हो stock Android तो यह Android 1 तो करीब करीब है इस वाज़े से मैंने बोल दिया करनल भासन जो है 4.14.117 माइनस प्रिफलस ठीक है दोनों में बरावर और एक तो है जो कि मैं अपडेट इसके साथ दिखा हुआ है और एक जून का यह फिचर आप देख पा रहे होंगे कि दोनों का करनल भासन भी सेम है इन दोनों डिवाइस का तो विचर भासन में अप अलग से अलग सेटप देखने को मिलेगा लेकिन अंडूड फ्लेट सिस्टम में जो जो गूगल प्लेट सिस्टम अपडेट है दोनों का बरावर है बस अपडेट जो है अभी फिलाल इसके अंदर अभी तक मिला नहीं है मैं भी इसके अंदर मिल जाएगा यहां पर अंडूड 10 आपको देखने को मिल जाता है कि करीब करीब जैसे करे रहे एक मोवी आया था करीब करीब सिंगल सेंप्लिसम करीब करीब स्टॉक अंडूड यहने करीब करीब अंडूड वान तो बस यह एक था और साथ में आपको और एक फीचर्स दिखा देता हूं दोनों के अंदर आप चेक करना यहां पर डबल फेस करके आगे बढ़ा दूँगा यह दिखे यह दोनों फीचर्स भी इसके अंदर अवेलेवल हैं आपको चेक कर सकते हूं है निकि MIA3 और Motorola One Fusion Plus तो भाई इसके अंदर आप बताओ कि अगर गलती से मेरे मुह से निकल गया है कि Android One तो मैंने कोई गलती तो नहीं किया क्यां पर मेरे को ऐसे फील हो रहा है कि इसके अंदर जो भी है सारे डिटिल्स मुझे ऐसे अलग रहा है मुझे इससा लग रहा है यार इसके अंदर स्टॉक गंड़ी से फील हो रहा है तो मैं भी स्टॉक गंड़ी है वीडियो कैसे लगा कॉमेंट करके ज़रूब होता ना मैं मिलूगा इंड़ी सार्थ तब तक लिए बाइबे टेक्यार और बंदे मातरा